तो चलिए दोस्तों, आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास और हम किस टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं। पावन त्योहार आ रहा है दिवाली का। पाँच दिनों का पर्व है। धनतेरस, चतुर्दशी, दिवाली, यम द्वितीय, भाई दूज हम सब मनाते हैं। दिवाली की रात में कई प्रकार के तंत्र मंत्र से महालक्ष्मी माता जी की पूजा अर्चना करते हैं और पूरे साल के लिए सुख समृद्धि और धन लाभ की कामना करते हैं। इस बार दिवाली बड़ी ही धूमधाम से मनाएं। इस दिन माता लक्ष्मी जी के आगमन का प्रतीक माना जाता है। माना जाता है माता लक्ष्मी जी आपके घर पर अपने चरण रखती है। माता जी की कृपा हुई तो अपने साल भर साल सुख समृद्धि और ऐश्वर्य का आशीर्वाद प्रदान करती है। दिवाली के समय को शुभ और माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए लोग कई दिन पहले से ही दिवाली की तैयारियां शुरू कर देते हैं, लेकिन लक्ष्मी जी की कृपा वहीं होती है जहां स्वच्छता रहती है। तो इस दिवाली के दौरान कुछ बातें आपको भी ध्यान रखनी है, नजरअंदाज नहीं करना है, तो सुख समृद्धि और ऐश्वर्य की प्राप्ति आपके भी घर पर जरूर बनी रहेगी। दिवाली पर घर की सफाई का विशेष महत्व होता है। कहा जाता है कि जिसके घर में स्वच्छता रहती है वहीं माता लक्ष्मी जी का आगमन होता है और यही वही अवसर होता है जब आप अपने घर के कचरे और कबाड़ को बाहर फेंक देंगे। बहुत कम दिन बचे हैं। माता रानी के आने से पहले घर की जितनी नकारात्मक ऊर्जा है उसको उठकर काउंट करें और अपने घर को स्वच्छ और सुंदर बना लें। तब माता लक्ष्मी जी आपके घर पर प्रवेश करेंगी। अच्छे तरीके से भारतीय संस्कृति में झाड़ू को भी लक्ष्मी माता जी का प्रतीक माना गया है, इसलिए मैंने सबको बताया है कि दिवाली वाले दिन आप सभी को अपने घर पर एक झाड़ू जरूर लेकर आनी है। झाड़ू क्या होता है, गंदगी को बाहर करती है और घर में स्वच्छता लाती है, इसलिए इसे हम लक्ष्मी का रूप मानते हैं। दिवाली पर पूजन शुरू करने से पहले अच्छे से घर की सफाई करें, इसका वैज्ञानिक कारण भी होता है। कुछ लोग कहते हैं कि ये सब बेकार की बातें हैं, तो चलिए आपको विज्ञान की बातें बताती हूँ। थोड़े दिन पहले ही बारिश का मौसम गया है। वर्षा ऋतु के समय पूरा वातावरण कीट पतंगों, अलग-अलग प्रकार के इंसेक्ट्स, चारों तरफ हवाओं में कीटाणु भर जाते हैं। जब हम दिवाली से पहले साफ सफाई करते हैं तो आसपास का क्षेत्र साफ सुथरा हो जाता है। जो लोग रंग रोगन कराते हैं, घरों की पुताई कराते हैं, उसमें काफी सारे कीड़े मकोड़े मर जाते हैं। इसलिए दिवाली की सफाई हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत इम्पोर्टेंट होती है। इसके बाद जब हम हवन, पूजन, धूप, दीप आदि करते हैं, हवा में फैले हुए जितने कीटाणु हैं वो भी मर जाते हैं। साथ ही साथ दिवाली की सफाई में जितनी पुरानी होती है, अनुपयोगी चीजें होती हैं जो हमारे घर की सुंदरता को खराब करती है, वो सभी चीजों को हम घर से बाहर कर देते हैं।
कि ये चीज़ें सिर्फ सुंदरता को खराब नहीं करती, बल्कि हमारे घर में वास्तु दोष को उत्पन्न करती है। घर में अगर आपके भी पुरानी बेकार चीजें पड़ी हैं तो घर में सौभाग्य को आने से रोकती हैं। कुछ लोग अक्सर कहते हैं हम इतनी पूजा पाठ करते हैं, सब कुछ करते हैं, पर हमारे घर में लक्ष्मी जी नहीं आती है, बरकत नहीं होती है। इसका सबसे बड़ा कारण है कि आपका घर गंदा पड़ा है। सबसे पहले उसको साफ कीजिए। आपके परिवार में अगर आर्थिक समस्याएं आ रही है, भाग्य रूठा हुआ है, अश्विन पूर्णिमा से लेकर दिवाली तक का समय बहुत ही ऊर्जावान होता है और इस दौरान धन की देवी माता लक्ष्मी जी की कृपा पाने के लिए जो भी आप उपाय करते हैं वो विशेष फलदायी होते हैं। इस समय यदि आप स्वच्छता पाने का प्रयास करेंगे, घर को साफ करने का प्रयास करेंगे तो धन की देवी लक्ष्मी जी आपसे जरूर प्रसन्न होंगी। चलिए ध्यान से सुने, दिवाली से पहले आपको कौन-कौन सी चीजें बाहर करनी है और कौन-कौन सी बातों का विशेष ध्यान आपको रखना है, ताकि इस बार हम अपने घर को उजियारा कर कर माता लक्ष्मी जी का आगमन करा सके दिवाली पर। सबसे पहले शुरुआत कहाँ से करनी है? जो भी टूटी फूटी चीजें हैं, रिपेयरिंग वाली जो चीजें हैं उसमें समय लगेगा, तो उसको रिपेयरिंग कराने के लिए आप भेज दें। चाहे वह घर में कुकर हो, चाहे कोई फर्नीचर हो या कोई भी चीज हो जो आपको लगता है कोई इलेक्ट्रॉनिक है, बहुत दिन से पड़ी है, वो आप रिपेयरिंग करानी है तो रिपेयरिंग की चीजें आपको तुरंत भेज देनी चाहिए। फिर आपके घर के जो कुशन्स हैं, कारपेट्स हैं, पाँव पोंछने वाला है, वो सभी को आप धो दें। धो करके आप धूप दीप करके आप उसको हटा दें, क्योंकि वह सफाई के दौरान फिर से गंदे हो जाएंगे। इसके बाद पर्दे आदि भी आप उतार दें। पर्दे आदि को भी धो धो करके प्रेस के लिए धोबी के पास आप अपना भेज दें ताकि घर की सफाई शुरू हो सके। अब घर की सफाई के दौरान बहुत सारी धूल निकलती है, गंदगी निकलती है, आपके चेहरे और बालों को नुकसान होता है। इनको प्रोटेक्शन के लिए सिर्फ एक कपड़ा बांध लें, आंखों पर चश्मा पहन सकते हैं, फेस पर क्रीम आदि लगा लें, नेल्स के लिए नेल पॉलिश लगा लें, नेल्स गंदे ना हों। इस तरीके से करके आप घर को साफ करें। मकड़ी के जाले आपको साफ करने चाहिए। इसके लिए आप जाले हटाने वाले ब्रश इस्तेमाल कर सकते हैं, लंबे डंडे में इस्तेमाल कर सकते हैं। साफ सफाई एक दिन में ना करें, अगर घर बड़ा है तो दो तीन दिन में आप सफाई करें, इससे थकेंगे नहीं। फिर घर से कबाड़ कचरा बाहर करें। घर में जो भी टूटी फूटी तस्वीरें हैं, फ्रेम है टूटा फूटा, कोई भी गमला है, कोई भी चीज है, इलेक्ट्रॉनिक चीजें हैं या चादर है, टूटी हुई चप्पलें हैं, टूटे हुए खिलौने हैं, इन सभी को घर से बाहर करें। ये सभी चीजें वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में अगर रखरखाव ना कर पाते हो ठीक से, फैली रहती है चीजें, घर में दरिद्रता का वास होता है, साथ ही साथ बीमारियां आती हैं। जो घर का मुखिया है उस पर दुख आता रहता है, इसलिए ध्यान रखें ये सभी चीजें आपको हटा देनी चाहिए, तभी घर में सुख और समृद्धि का वास होगा। खासकर कोई टूटा हुआ शीशा या दर्पण है तो उसे तुरंत फेंक देना चाहिए, लालच नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें राहु का वास होता है। शीशे में नकारात्मक असर अधिक होता है, आपकी किस्मत चमकने में अवरोध करता है। टूटा हुआ दर्पण आपके परिवार पर बहुत ही नुकसानदायक होता है, मानसिक तनाव देता है। कोई भी कांच का सामान है, चाहे वह कुछ भी हो, आप सभी को हटा दें, इससे निपटारा आपको सबसे पहले मिलता है। राहु की जो दशा है आपके घर से, आप पहले उसको बाहर करें। इसी प्रकार से बंद और खराब घड़ियां हैं, बुध खराब करती हैं। बंद घड़ी आपके जीवन को बंद कर देती है, कोई कार्य पूरा नहीं होने देती, कोई कार्य में आपको संपन्नता मिलती ही नहीं है। इसलिए जिन घड़ियों को सुधारा जा सकता है, आप उनको रखना चाहते हैं तो सुधरवा लें, उसको ठीक करा कर रखें, नहीं तो उसे कचरे के डब्बे में फेंक दें। दोस्तों, घर में घड़ी को हमेशा सही स्थान पर ही लगाना चाहिए, इससे सकारात्मक प्रभाव रहता है। घड़ी के गलत टाइम दिखाने और रुकने की यदि संभावना रहती है तो ये नकारात्मकता आपके घर में बढ़ाती है, इसलिए हमेशा घड़ी की रखरखाव आपको बराबर करना चाहिए। आते हैं हम मुख्य द्वार पर, जहाँ पर माता लक्ष्मी जी प्रवेश करेंगी। अगर वो भी टूटा फूटा है तो वो भी चेंज कराएं। यदि टूटा फूटा है तो ट्राई करें, पैसे हैं अगर आपके पास हिसाब बैठता है तो उसे ठीक करवा लें। मुख्य द्वार का यदि प्लास्टर उखड़ गया है तो उसे भी ठीक कराएं। अगर मेन गेट पर यदि दिवाली पर उसे सजाते हैं और या फिर अगर आपको रोज आदत है सजाने की, रोज आपको बदलना चाहिए और पुरानी माला को लगा रखा है, पुरानी बंधनवार हुई, वो सबको उतार कर फेंक दें। घर का मुख्य द्वार यदि लोहे का है तो उस पर भी आपको पेंट कराना चाहिए और फिर स्वास्तिक चिन्ह बनाएं और इससे समृद्धि आपके घर पर सीधा सीधा प्रवेश करेगी। स्वास्तिक चिन्ह क्यों बनाते हैं आपको पता है? आमंत्रण चिन्ह है। माता लक्ष्मी जी आओ, आप हमारे घर पर आओ। घर के मुख्य दरवाजे के सामने अगर आप चप्पल जूतों का स्टैंड रखते हैं तो बहुत सावधानी से रखें, ढक करके किसी प्लेस पर रखें। स्टैंड ले आए, अरेंज कर कर रखें। ऐसा ना हो घर के अंदर चप्पलें फैली हुई हो, घर के गेट पर फैली हो, इधर उधर चप्पलें फैली रहे, इससे भी माता लक्ष्मी जी नाराज होती हैं। साइंटिफिकली देखें तो घर में जूते चप्पलों के बैक्टीरिया आपके घर के अंदर नहीं आने चाहिए। आप देखते होंगे काफी सारे जो मम्मी लोग पुराने जमाने में होती हैं वो डांटती है कि बाहर की चप्पल अंदर मत लाइए। इसका बहुत बहुत साइंटिफिक कारण भी है, इस चीज का आप ध्यान रखें। घर के छत को देखते हैं, घर की छत हुई, बालकनी हुई, आंगन हुआ, कहीं पे भी आपने कुछ ना कुछ पुराने फर्नीचर या कुछ ना कुछ आपने चीजें इकट्ठी करके रखी हैं छत पर या बालकनी में, उसको आपको हटा देना चाहिए। छटाई करें चीजों की, पुरानी चीजों को पहले हटाएं। अगर कहीं और सहारा लेकर के बनवा सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो इसको आपको बिल्कुल घर से बाहर करना है। इससे घर का कबाड़ भी कम होगा, कोई उपयोगी चीज जिससे बच सकती है तो वो बन जाएगी। साथ ही सफाई भी आपको थोड़ी सी कम करनी पड़ेगी। घर का बेड अगर अच्छी स्थिति में है तो ठीक है, टूटा फूटा नहीं होना चाहिए। टूटा फूटा रहता है तो दाम्पत्य जीवन में बहुत सारी समस्याएं उत्पन्न होती हैं। हमेशा पति पत्नी में टकराव की स्थिति बनी रहती है। अगर आपका बेड आवाज करता है, आपका बेड टूटा हुआ है, उस बेड पर या तो ना सोएं या फिर तुरंत दुरुस्त करना चाहिए।
घर में जो बिस्तरे होते हैं यूजुअली आजकल सब स्टोर पलंग के नीचे ही बनाते हैं।
उसके अंदर पुराने कपड़े, बर्तन आदि रखे हुए हैं तो दिवाली से पहले उसको साफ जरूर करें। इससे एक तो नकारात्मकता दूर होती है, यानी कि सीधे सीधे साइंटिफिक शब्दों में कहें बीमारियां दूर होती हैं। कम से कम और कुछ ना कर सके तो धोना वोना पॉसिबल नहीं है तो कम से कम उनको धूप अच्छे से दिखाकर फिनाइल की गोलियां डाल करके वापस रखें। इसके बाद आता है घर का पूजा स्थल। ये भी बहुत बहुत जरूरी होता है। मंदिर की सफाई, माता लक्ष्मी जी का आगमन वहीं करवाएंगे। पूजा स्थल पर काफी सारे क्या होते हैं, लाते जाते पूजा का सामान रखते रहते हैं, इकट्ठे कर लेते हैं छोटी छोटी डिब्बियां, वो सभी का पूजा का सामान आपको निपटारा करना चाहिए। दिवाली पर सारी फ्रेश सामग्री आपको खरीद कर पूजा करनी चाहिए। पिछले साल के दिए बच गए हैं, काफी सारे लोग मुझे पूछते हैं, हमें वही दिए हम यूज कर सकते हैं, पुराने दिए दिवाली पर यूज नहीं होते हैं। नए दिए हमेशा आपको लेकर आने चाहिए, उनका ही पूजन करना चाहिए। आप अफोर्ड नहीं करना चाहते, ज्यादा डेकोरेटिव ना लाएं। कितने भी मेरे पास पैसे क्यों ना हो, मैं हमेशा सिंपल मिट्टी के दिए जो कुम्हार बनाता है वही लेकर आती हूँ। इससे दो फायदे होते हैं, एक तो वो यूज करके फेंको तो पैसे नहीं लगते ज्यादा, दूसरा आप कुम्हार का घर चलता है, हमारे जो देश का ट्रेडिशनल है वो चालू रहता है। इसलिए हमेशा ट्राई करें कुम्हार से जो ताजा मिट्टी के दिए हैं वो ही लेकर आए। या फिर इस बार हमारे पास पंचगव्य के दिए हैं, आप चाहे तो वो भी मंगवा सकते हैं। लकड़ी के फट्टे आदि पर रख करके आपको इसमें नहीं जलाना है, किसी थाली में या किसी चौड़े बर्तन में रख करके इनको आपको जलाना है। बारी आती है हमारी रसोई की। रसोई की साफ सफाई नहीं हुई है तो ये बेकार होती है।
सबसे ज़्यादा इंसान की ऊर्जा और टाइम रसोई साफ करने में लगती है।
किचन की जल्दी और अच्छे तरीके से सफाई करने के लिए सबसे ज़रूरी है कि आप सारे सामान और डब्बों को धीरे करके धुलवा लें। इसका इस्तेमाल पिछले कुछ हफ्तों में आपने नहीं किया है। इसके बाद जो भी अलमारी वगैरह है उसको पहुंचे करें। हर डिब्बे पर लिख दे कि आपने उसमें क्या रखा है क्या नहीं। इससे आपकी सफाई अच्छे से होगी, आपको ध्यान भी रहेगा।
फ्रिज को साफ करने के लिए नींबू को विनेगर में डुबोकर
फ्रिज पर रगड़ें और उसको साफ करें। इससे आपके फ्रिज की फ्रेशनेस बनी रहती है। आप चाहे अगर ऑटोमेटिक डीफ्रोज नहीं है तो पहली रात को डीफ्रोज बटन दबा दें। त्योहार का मौसम है और बाजार में मिल रहे बहुत सारे एक्सचेंज ऑफर है। पुरानी चीजों को छाटिए, काम के नहीं है, कोई काम के लायक नहीं है। इसमें आप बर्तन हुआ, होम अप्लायंस हुआ, टीवी हुआ, टेप रिकॉर्डर हुआ, जो भी चीजें हैं वो सभी चीज़ें आप एक्सचेंज ऑफर में ले सकते हैं। एक तो आपकी सारी चीज़ें घर से चली जाएंगी और दूसरा आपके घर की धूल गंदगी जो आप साफ नहीं कर पाते वो भी हट जाएगी। इसके बदले दुकानों में जो एक्सचेंज ऑफर होते हैं उसमें भी आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी मिल जाएंगी, जैसे पुराने गैस बर्नर को आपने संभाल रखा है पर नए के आगे इसकी रंगत फीकी पड़ती है। एक इंडक्शन ले आइए, ऐसा सामान जो रसोई में आपको काम को आसान कर देता है। सफाई की शुरुआत ऐसे ही ना करें, अलमारियों को साफ जरूर करना है। अलमारी की सफाई आसान है और काम जल्दी ही पूरा होता है। पुराने कपड़े उनका लगाव कम करें। कितना पहनेंगे आप? पुराने कपड़े जो आपने पिछले छह महीने में या एक साल में यूज नहीं किया है उसको फेंक दे, बिल्कुल हटा दें। अपनी अलमारी में रखे कपड़ों को कुछ घंटों के लिए जो पहनने वाले हैं या तो धूप में रखें या फ्रेश करके उसको फिर से प्रेस आदि करा कर रखें ताकि उनमें सीलन की बदबू आ गई है तो वो हट जाए। अपनी अलमारी को सेट करें। सफाई करते वक्त छोटे कपड़ों को ड्रॉर में रखें, रोज पहनने वाले कपड़ों को एक साइड रखें, खास मौके पर पहनने वाले कपड़ों को दूसरी ओर रखें। अगर लगता है कि किसी ड्रेस को अभी नहीं लेकिन बाद में पहन सकते हैं तो उसे ट्रंक में या छत्ती पर आप पैक करके अच्छे से रख दें। ध्यान रखें, जो बहुत लंबे समय तक अच्छे कपड़े हैं नहीं पहनते हैं उनमें नेप्थलीन की गोलियां आपको जरूर डालकर रखनी चाहिए। जरी का काम है तो उसे कॉटन के दुपट्टे में बांध कर आप रख सकते हैं। जो जरी की चमक फीकी ना पड़े इसके लिए प्राय प्राय हरे रंग के कपड़े में आपको जरी के कपड़े पैक करके रखने चाहिए। घर की साफ सफाई के लिए बहुत जरूरी है कि पुराने कपड़ों को घर से बाहर करें, इन लोगों को दिया जाए जिनकी इसको ज्यादा आवश्यकता है। आप धीरे धीरे इन कपड़ों को अलग कर दीजिए जिनको आपने बहुत ही लंबे समय से पहना नहीं है। कपड़ों की छटनी कर कर जो जरूरतमंद है उनके तन पर इनको सजाएं। आप देखेंगे आपके मन को कितना सुकून मिलेगा, इसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। आपके घर का कबाड़ भी बाहर हो जाएगा। तीन हिस्सों में बांट ले कपड़ों को, एक हटाने वाले, एक रिपेयरिंग वाले और एक नए पहनने वाले। इस तरीके से छटाई कर कर आप अपने कपड़ों को अरेंज करें। आपको बता दूं कि घर में आने पर मेहमानों की नजर पहले पर्दा, सोफा कवर आदि पर पड़ती है, इसलिए सबसे आखिर में ही इनकी सफाई करें। इससे दिवाली के मौके पर साफ सफाई ये दिखेगी। सब चीजें हटाने के बाद घर के जितने खिड़की दरवाजे हैं या शीशे हैं उनको साफ करना चाहिए। अगर धुंधले हो गए हैं, खराब दिखते हैं तो आप अफोर्ड कर सकते हैं तो उनको बदलवा लें, क्योंकि धुंधले कांच से घर में प्रकाश और सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश नहीं हो पाता है। जो भी घर में मौजूद गमले वगैरह है या जहाँ पर भी पेड़ पौधे हैं, गार्डन है, उसकी कटाई छटाई करा लें और उनका रंग रोगन कराएं। इस बार कोशिश कीजिए कि दिवाली से आप अपने घर पर सारी चीजें सही ढंग से रखना शुरू करेंगे। जिस इंसान के घर पर सामान बिखरा होता है उस घर पर कई प्रकार के मानसिक, आर्थिक और पारिवारिक तनाव का सामना करना पड़ता है। इससे घर में नकारात्मकता बढ़ जाती है और आपसी मनमुटाव भी होता है। इसलिए दिवाली से पहले इस बात का प्रयास करें, अगर आपके पास
कोई भी बेकार सामान है उसे अपने घर से उठा दे।
साथ ही साथ आप अपने जीवन में कर्ज लिया हुआ है, उधार लिया हुआ है, छोटे मोटे अमाउंट है जो कि आपके पड़ा है कहीं पर, आपको लगता है कि आप उसको चुका पाएंगे, उसे
उसे सहजता से लौटा सकते हैं।
तो उसको लौटा दें। शास्त्रों के अनुसार जिस घर पर कर्ज का बोझ रहता है, लक्ष्मी माता जी उसके घर पर जाना पसंद नहीं करती हैं।
इस प्रकार से इस बार आप अपने घर की साफ़ सफ़ाई की शुरुआत करें, घर की नकारात्मकता को उठ के काउंट करें और माता लक्ष्मी जी का खुशी खुशी अपने घर पर प्रवेश करवाएँ। इसके बाद आपको बताऊँगी बहुत सारे वीडियो एक एक कर कर दिवाली की सफ़ाई तो शुरू कीजिए। कर ली है तो अच्छी बात है, नहीं की है तो प्लीज़ शुरू करें, क्योंकि दिवाली के पूजन में यह बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है माता लक्ष्मी जी का घर में आगमन कराने के लिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट की पॉइंट है। फिर हमें ये नहीं कहना है कि लक्ष्मी माता जी की पूजा से हमारे घर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। पूरी सफ़ाई करने के बाद अपने घर में चारों कॉर्नर्स में थोड़े से मूंग और चावल ज़रूर छींटें। गंगा जल या शुद्ध जल का हो सके तो छिड़काव करें या गौमूत्र का छिड़काव करें। इस प्रकार अपने घर को इस बार दिवाली से पहले शुरू कर लें। आज की वीडियो में बस इतना ही, लौटेंगे एक नए वीडियो के साथ।